Everyone, welcome to my new vlog. कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे ही होंगे। तो गाइस आप देख रहे हैं कितनी ठंड है यहाँ पे, मोटे मोटे कपड़े पहने हुए हैं हम लोगों ने। तो आज मैं बना रही हूँ pav bhaji, तो मैं इसकी recipe आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। चलिए आइए देखते हैं क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए हमें इसके लिए। तो इसके लिए हमें pav bhaji के लिए चाहिए आलू, गोभी, गाजर, एक बीटरूट या चुकंदर, शिमला मिर्च और फ्रेंच बीन्स। और छौंकने के लिए चाहिए प्याज और टमाटर। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। तो शुरू कर दी मैंने pav bhaji बनानी और सबसे पहले आलू लिए, इनको अच्छे से वॉश करके और बॉयल होने रख दिया है। मैं सारी वेजिटेबल ना अलग-अलग बॉयल करती हूँ, जैसे आलू अलग बॉयल किए और बाकी सारी वेजिटेबल्स कट करके उनको अलग से बॉयल करती हूँ, क्योंकि उन आलू थोड़ा देर में बॉयल होते हैं और वेजिटेबल्स सब जल्दी जल्दी बॉयल हो जाती हैं, तो उनको अलग करती हूँ, इनको अलग करती हूँ। लो आलू रख दिए हैं बॉयल होने के लिए और अब बाकी वेजिटेबल्स धो लिए मैंने। सबसे पहले गाजर को धोया। अब फ्रेंच बीन्स, शिमला मिर्च वगैरह मैंने सारी वेजिटेबल धो ली। मैं सारी वेजिटेबल्स ना कट करने से पहले ही उन्हें हमेशा वॉश करती हूँ। कट करने के बाद वॉश करने से उनके सारे जितने भी मिनरल्स और विटामिन्स होते हैं वो सब निकल जाते हैं। इसलिए वेजिटेबल आप लोग भी हमेशा ना पहले कट करने से पहले ही अच्छे से धो लें, बाद में कट करने के बाद उन्हें धोना सही नहीं रहता है। अब मैंने सबसे पहले गोभी को कट किया। ज़्यादा बड़े या छोटे पीसेस सब्जी के नहीं काटने हैं हमको, क्योंकि ये बॉयल होने के बाद इन्हें मैश ही करना है, तो ठीक-ठीक काटने चाहिए, मीडियम साइज। अब गाजर को कट कर लिया है, बीच में से मीडियम साइज ही गाजर को भी कट करना है। और अब बीन्स को भी बारीक कट कर लिया। वैसे बीन्स को भी बारीक कट करने की ज़रूरत नहीं है, इनको भी आप मीडियम साइज में कट कर सकते हैं जितना आप चाहें, क्योंकि मैश होने के बाद सारी वेजिटेबल्स एक जैसी हो जाती हैं।
और अब कट कर रही हूँ मैं बीटरूट। बीटरूट या चुकंदर मैं इसलिए डालती हूँ क्योंकि इसका कलर बहुत अच्छा आ जाता है। इससे जो PAV BHAJI का कलर है ना वो बहुत ही खूबसूरत आता है, इसलिए आधी बीटरूट तो मैं बॉयल होती हुई वेजिटेबल के साथ डाल देती हूँ और बाकी का मैं बाद में यूज़ करती हूँ। और इधर मेरे कुकर में भी विसिल लग गई हैं, आलू बॉयल हो गए हैं मेरे। और अब आलू को निकाल के ठंडा होने के लिए मैं बाहर रख दूंगी। उसके बाद इन्हें छीलने के, छील के और मैश करना है। आलू तो निकाल के बाहर रख दिए हैं ताकि वो ठंडे हो जाएं और फिर उन्हें मैं छील लूँ ले। और अब मैंने सारी वेजिटेबल जो कट की थी वो कुकर में डाल के उनको रख दिया है बॉयल होने के लिए। इन वेजिटेबल में पानी मैं उतना ही डालती हूँ जितनी में ये बॉयल हो जाए और पानी निकालना ना पड़े। अब इसमें नमक डाल दिया मैंने और ये डाल दी हल्दी और इनको रख दिया है बॉयल होने के। वेजिटेबल्स तो बॉयल होने रख दिए और अब मैं छील रही हूँ मटर। मटर मैं अलग से बॉयल करके भाजी में ऊपर से डालती हूँ क्योंकि मटर ऊपर से दिखती हुई अच्छी लगती है। अगर मैं इन सब सब्जियों के साथ ही मटर को भी बॉयल करती तो मटर इनमें मैश हो जाती, जिससे वो अलग से नज़र नहीं आती और उतना टेस्ट भी नहीं आता है उनका। तो ये मेरी मटर छिल गई हैं। तब तक मैंने मटर छीली तब तक मेरी वेजिटेबल्स ना बॉयल हो गई थी। दो या तीन विसिल में ये अच्छे से बॉयल हो जाती है। उसके बाद इनको निकाल के मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया ताकि आराम से मैश हो सकें। और अब एक छोटे कुकर में मटर बॉयल होने रख दी है मैंने। मटर को अलग से बॉयल करके भाजी में ऊपर से डाला जाए तो इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और भाजी देखने में भी बहुत सुंदर लगती है। तो ये रख दी है मैंने मटर बॉयल होने के लिए। ये हो गई मेरी मटर भी बॉयल और विसिल लग गई इसमें। एक ही विसिल में मटर बॉयल हो जाती हैं अच्छे से। और मेरे बॉयल आलू भी ठंडे हो गए हैं और इनको मैंने छील लिया और फिर इन्हें ना मैश कर लिया अच्छे से। हाथ से करोगे तो बहुत अच्छे से मैश हो जाते हैं। और अब pav bhaji को छोंकने की तैयारी शुरू कर दी है। प्याज छील ली मैंने और इनको ना बीच से कट कर लिया है क्योंकि अगर प्याज ज़्यादा काटनी होती है तो मैं ना इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करती हूँ जिससे इजीली प्याज कट हो जाती है और आंखों में भी नहीं लगती है और काम भी फटाफट हो जाता है। अगर इन्हें इतनी प्याज को मैं हाथ से काटती तो ज़्यादा टाइम लगता है और बारीक इक्वल कट भी नहीं होती है। इसके लिए मैं इसका यूज़ करती हूँ जो कि एक बहुत अच्छे से प्याज कट हो जाती है। इसमें प्याज और टमाटर और वेजिटेबल कोई भी हो तो बहुत इक्वल साइज़ में कट होती है। ये देखिए फटाफट सारी प्याज कट हो गई हैं। और अब इसे छोंकने के लिए मैंने तेल गरम होना रख दिया है कढ़ाई में और गरम हो गया है तेल मेरा।
और अब टमाटर कट कर दिए मैंने इसमें, तब तक मेरे प्याज हो जाएंगे, तब तक टमाटर सारे कट हो गए। टमाटर कट करने के बाद मैंने शिमला मिर्च जो एक ली थी उसको छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है। वैसे शिमला मिर्च को मैंने बाकी वेजिटेबल्स के साथ बॉयल नहीं किया था क्योंकि उससे ना उसका उतना अच्छा फ्लेवर नहीं आता है, तो उसको बारीक कट करके और मैं टमाटर के साथ इसे पकने के लिए डाल दूँगी। और जो चुकंदर रखी थी आधी तो मैंने सब्जी के साथ बॉयल होने डाल दी थी और आधी जो रखी थी उसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। और जब तक मैंने चुकंदर को कद्दूकस किया और शिमला मिर्च को काटा है तब तक मेरी प्याज अच्छे से पक गई है। ये देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है। प्याज पकने के बाद मैंने अब उसमें डाल दिए टमाटर। टमाटर के साथ ही जो चुकंदर कद्दूकस करके रखी थी वो भी टमाटर के साथ डाल दिए ताकि उसका कलर अच्छे आ जाए और साथ में शिमला मिर्च भी डाल दी, वो भी अच्छे से टमाटर के साथ ही पक जाएगी। और अब डाल दिया इसमें मैंने नमक स्वाद के अनुसार, जैसा आपको अच्छा लगे, और हल्दी डाल दी है, लाल मिर्च स्वादानुसार जैसी आपको अच्छी लगे। और pav bhaji का मसाला मैं इसमें डालती हूँ, इसका फ्लेवर और टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है, तो जितन स्वाद के अनुसार आप इसे भी डाल सकते हैं। और गरम मसाला, और ये डाल दिया इसमें अमचूर पाउडर। सभी मसालों को इसमें अच्छे से मिला लीजिए और इसे दो मिनट पका लीजिए ताकि मसालों का फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए। और जब तक वो मसाले पके तब तक मैंने वेजिटेबल्स को अच्छे से मैश कर लिया है जो कि बॉयल हो गई थी। तो ये इनका कलर भी बहुत अच्छा आया है क्योंकि बीटरूट इसमें भी डला हुआ था और बीटरूट से कलर इनका बहुत ही सुंदर आया है। और अब आलू डाल दिए मैंने मसाले में, उसको अच्छे से मैश कर लिया है। और अब उसमें डाल दिए जो वेजिटेबल मैश की थी वो डाल दिए ऊपर से और इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद जब ये अच्छे से मिक्स हो गई हैं तो इस जो मटर हमने बॉयल करके रखी थी वो मटर ऊपर से डाल दिए हैं। अब इससे क्या होगा कि ये मटर इसमें मिक्स नहीं होंगी बल्कि अलग दिखाई देंगी, तो ये बहुत अच्छी दिखती हैं। तो लीजिए भाजी हो गई है हमारी तैयार।
मुंबई की फेमस pavbhaji, बहुत ही टेस्टी। भाजी बनने के बाद तैयारी हो गई है पाव की। पाव को अच्छे से बटर में सेक कर ही पाव में टेस्ट आता है, तो पाव मैंने सेक लिए हैं। पाव को मीडियम आंच पर ही अच्छे से सेकना चाहिए ताकि वो अंदर तक सिक जाएं, वरना वो ऊपर से तो डार्क कलर के हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, तो उसमें टेस्ट नहीं आता है। तो लीजिए, मैंने ले ली है अपनी भाजी और पाव और उसमें डाल लिया है बटर। मेरी प्लेट हो गई है तैयार।
pavbhaji मेरी बन गई है, आ जाइए आप लोग भी खाने के लिए। मैं vlog का करती हूँ एंड। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और subscribe ज़रूर कीजिए। मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए बाय।